नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, इस वीडियो में जो हम लोग जनरल इंग्लिश के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि आपका DSSSB, JE और AE examination के लिए जो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और देखिए, इसके साथ में जो हम लोग और भी एडिशनल क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे इन सारे टॉपिक से, जो टॉपिक्स आपके पूछे गए हुए हैं तो वो जो है आपका इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको जो है उस टॉपिक को अच्छे से कवर करना होगा। तो इसके लिए देखिए, हमने जो है एक कोर्स भी लॉन्च किया हुआ है आपका DSSSB, JE और AE examination के लिए। तो इसमें देखिए आपको जो है कंप्लीट कोर्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा GENERAL STUDY पे, जनरल इंग्लिश पे और आपका एक जनरल HINDI जो है। तो इन तीनों सब्जेक्ट का देखिए टॉपिक वाइज लेक्चर्स जो है हम आपको प्रोवाइड करेंगे इसमें, और साथ में जो है सारे सब्जेक्ट का pdf भी आपको इसी के साथ में मिल जाएगा अगर आप लोग इस कोर्स में एनरोल अगर होते हो तो। तो आपका देखिए ये जो कोर्स है, अब ये हमारा ऐप अवेलेबल है SIRJEE CLASSES के नाम से, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अदरवाइज आप लोग गूगल प्ले स्टोर में जाके भी वहाँ से आप लोग SIRJEE CLASS सर्च करना तो आपको जो है ऐप का लिंक वहाँ पे भी आ जाएगा और वहाँ से जाके आप लोग ऐप को इंस्टॉल करके कोर्स में एनरोल हो सकते हो, जो कि आपका DSSSB, JE और AE के नाम से है। तो देखिए इसमें जो है क्लास हमने स्टार्ट किया हुआ है और डेली आपका जो है लेक्चर्स आपको इसमें मिलता रहेगा। डेली दो लेक्चर आपको मिलेंगे, एक HINDI का और एक इंग्लिश का, और इसके साथ में GENERAL STUDY का भी आपको मिलता रहेगा। तो ये देखिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा आपके एग्जामिनेशन प्रिपरेशन के लिए। तो जो लोग भी एक कंप्रीहेंसिव में एक ही जगह पे तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें एनरोल हो सकते हो। और कोर्स का फी देखिए केवल ओनली वन नाइनटी नाइन रुपीज़ हमने रखा हुआ है, तो कोई ज़्यादा चार्ज हमने नहीं रखा हुआ है, तो जो है किसी कोई दिक्कत नहीं होगी। और कोई भी प्रॉब्लम हो आपको कोर्स से रिलेटेड तो आप लोग जो मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर या फिर जो है मेरे ईमेल आईडी पे आप लोग संपर्क कर सकते हो। और जो लोग केवल pdf बाई करना चाहते हैं तो उनके लिए भी हमने जो है ये फैसिलिटी अवेलेबल कराया हुआ है। आपको जनरल इंग्लिश का पूरा कंप्लीट pdf नोट्स भी आपको मिल जाएंगे और इसके साथ में HINDI का भी आपको मिल जाएगा। तो ये जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इन सभी का। तो देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन है जो पूछा गया था प्रीवियस ईयर में, और क्वेश्चन आपका देखिए ये जो है लिया गया हुआ जो क्वेश्चन आपका है, तो ये हमने टॉपिक वाइज और साथ में जो है और भी लिए हुए एडिशनल क्वेश्चन, जिससे कि आपका जो है क्लियरिटी हो जाए सब्जेक्ट के ऊपर में। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि find out which part of the sentence has an error, if there is no error mark your answer as a no error. तो यहाँ पे आपको जो है एरर बताना है सेंटेंस में, अगर इसमें है तो आपको उसको फाइंड आउट करके बताना है और अगर नहीं है तो आपको जो है नो एरर मार्क करना होगा। तो यहाँ देखिए दिया हुआ है सेंटेंस आपका कि the tables wood is infested with mite and likely to spoil it off. तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है आपका एक सेंटेंस है, तो इसमें देखिए आपको जो है रूल्स पता होना चाहिए, जितने भी ग्रामर्स के जो रूल्स होते हैं आपके, तो उसका रूल्स अगर आपको पता है तो आप लोग क्वेश्चन को इजीली कर लोगे एरर स्पॉटिंग का। अदरवाइज ऐसे ही आप लोग रैंडमली कोई भी मार्क करोगे तो वैसे आपका बनेगा नहीं। तो यहाँ देखिए दिया हुआ है द टेबल्स वुड, अब देखिए यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस आपका यूज़ किया गया टेबल्स में, और इसके बाद जैसे वुड यहाँ पे दिया हुआ है तो मतलब ये जो है अपोस्ट्रोफी एस लगाया गया हुआ है। तो देखिए एक रूल होता है आपका कि जब भी अपोस्ट्रोफी एस हम लोग लगाते हैं तो ये जो है कभी भी हम लोग नॉन लिविंग थिंग्स के लिए नहीं लगाते, हमेशा लिविंग थिंग्स जो होता है उसके लिए लगाते हैं। कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं इसके अंदर में जो कि आपको यहाँ पे जानना होगा। तो इसके रिगार्डिंग हम लोग जो है थोड़ा सा देख लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए रूल है आपका अपोस्ट्रोफी एस के रिगार्डिंग। तो इसमें ये कहा जाता है कि जैसे आपका जैसे सिंगुलर नाउन कुन है तो उसके अंदर में अपोस्ट्रोफी एस हम लोग जो है लगाते हैं, और अपोस्ट्रोफी एस जो है आपका तो ये प्राइमली जो है लिविंग थिंग्स जो रहते हैं ना, और साथ में कुछ पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट जो रहते हैं तो उनके अगेंस्ट में हम लोग लगाते हैं यहाँ पे। तो आप यहाँ पे जैसे देख सकते हो दिया हुआ है कि द गवर्नर्स बॉडीगार्ड या हॉर्स हेड, तो इन सभी में देखिए अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ किया गया हुआ है, लेकिन ये क्या है गवर्नर्स बॉडीगार्ड, यानी गवर्नर्स का कोई बॉडीगार्ड है, तो ये लिविंग थिंग्स के लिए यूज हुआ है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि हॉर्स हेड, तो इसमें भी जो है हॉर्स का एक लिविंग थिंग्स है और इसमें अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ किया गया हुआ है। लेकिन अगर देखिए अगर आप लोग अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ करते हो जैसे कोई इनएनिमेट थिंग्स हो या फिर कोई नॉन लिविंग थिंग्स हो, तो उस केस में आपका यह रॉन्ग हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है टेबल्स लेग्स दिया हुआ है आपका यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पे क्या है टेबल का लेग्स है, तो ये क्या एक नॉन लिविंग थिंग्स है, तो इसमें आपको जो है यहाँ पे यूज़ करने की जरूरत नहीं है, ये आपका गलत हो जाएगा। इसको कैसे हम लोग लिखेंगे, तो आप लोग इसको ऐसे लिख सकते हो the leg of the table, तो ये आपका सही होगा। यहाँ पे और भी आप देख सकते हो जैसे दिया हुआ आपका कवर ऑफ द बुक, यहाँ पे बुक कवर्स आपका ऐसे दिया रहेगा, बुक्स कवर आपका रहेगा यहाँ पे, या फिर कवर्स बुक रहेगा आपका, तो उसको ऐसे हम लोग नहीं लिखें क्योंकि वो आपका रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि ये सारे नॉन लिविंग थिंग्स है। लेकिन देखिए इसमें कुछ जैसे आपके एक्सेप्शनल भी होते हैं जहाँ पे अगर कोई नाउन जो है आपका अगर वो डिनोट करेगा टाइम के लिए, डिस्टेंस के लिए या फिर कोई वेट के लिए, तो उस केस में अपोस्ट्रोफी एस का यूज हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि अ स्टोन्स थ्रो, तो इसमें देखिए यहाँ पे क्या यूज़ किया गया, स्टोन्स थ्रो, तो स्टोन भी आपका जैसे आप लोग बोलोगे कि ये तो भी नॉन लिविंग थिंग्स है, तो इसमें हमने यूज़ किया। लेकिन यहाँ पे देखिए ये क्या है, एक डिस्टेंस, डिस्टेंस को ये डिनोट कर रहा है कि स्टोन्स थ्रो है, मतलब एक पत्थर दूर केवल है, तो इस केस में आप यूज कर सकते हो। तो आपको ये एक्सेप्शन वाला ही केसेस को यूज़ करने होंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो अगला भी कि in a years time, in a years time यहाँ पे भी देखिए क्या है, टाइम को शो कर रहा है, तो इस केस में जो है आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी कोई नाउन आपको मिले जो लिविंग थिंग्स का हो या फिर वो डिस्टेंस को शो कर रहा है, टाइम को शो कर रहा है, फिर वेट को शो कर रहा है, तो उस केस में हम लोग अपोस्ट्रोफी एस का यूज हम लोग कर सकते हैं उस केस में। लेकिन अगर वही नॉन लिविंग थिंग्स हो तो उसमें जो आपको यूज़ नहीं करनी है, तो ये चीज़ आपको जानना होगा। इसके साथ में देखिए दोस्तों ये तो आपका एक ही रूल है, आपको जो है इस तरीके से और भी बहुत सारे रूल्स आपके होते हैं, जैसे कि कुछ नाउन आपके होंगे जो केवल प्लूरल में यूज होते हैं, केवल सिंगुलर यूज होते हैं, तो ये सारा चीज़ जो है आपको डिटेल में जानना होगा। तो इसके लिए जो है आप लोग हमारा कोर्स में ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे हमने काफ़ी डिटेल में इन सब चीज़ को बताया हुआ है और आपका क्लास चलता ही रहेगा वहाँ पे आपका डेली, तो जो है आपका वो ईजिली आपको बहुत जल्दी फिनिश आपका हो जाएगा वहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए यही था आपका कि इसमें एरर जो है आपका तो ये इसी में अंदर में है द टेबल्स वुड, तो ये आपका क्या है इसमें गलत दिया हुआ है, यहाँ पे होना चाहिए था कि द टेबल वुड आपका है, तो इसमें आप यूज कर सकते हो कि the wood of the tables, the wood of the table, आप ऐसे बना सकते थे इसका।
उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि identify the part of the sentence which contains an error. तो इसमें भी आपको देखिए बताना है कि एरर्स कहाँ पर है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि in front, in the front room of our house there's two chair and a sofa. तो इस केस में भी देखिए यहाँ पे आपका देयर्स करके दिया हुआ है, तो सिंपली इसमें भी आपको देयर का यूज करना है, आपको अपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं करनी है। तो इसमें भी एरर जो है आपका देयर्स वाला पार्ट में है, तो ये ऑप्शन ए में दिया हुआ है, तो यही आपको क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए और भी हम लोग जो है इस टॉपिक से क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन आपका देखिए एरर स्पॉटिंग से इस तरह से भी आ सकते हैं यहाँ पे कि आपको जो है सेंटेंस में तो बताना है कि वर्ड्स या फ्रेज जो है जो अंडरलाइन किए गए हैं आपको उसमें से इनकरेक्ट को बताना है कौन सा होगा। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि no porter being available he carried all his luggages himself. तो इसमें आपको बताना है कि एरर किसमें है। तो देखिए दोस्तों इसमें जो एरर आपका है तो ये लगेज में है। तो यहाँ देखिए जो लगेजेस यूज आपका किया गया वहाँ पर, तो ये आपका रॉन्ग है, क्योंकि देखिए जो लगेज आपका होता है तो ये हम लोग सिंपली लगेज यूज करते हैं, ना कि लगेजेस। ये हम लोग सिंगुलर में ही आपका यूज होता है। अगर आप लोग इसमें एस लगा के इसको अगर प्लूरल फॉर्म में करोगे तो आपका गलत हो जाएगा। तो इस केस में यहाँ पे जो है ऑप्शन सी में आपका गलत दिया हुआ है, जो कि लगेजेस नहीं सिर्फ लगेज आपका होगा। फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि the sceneries of Kashmir is very charming. तो यहाँ पे आपका दिया हुआ the sceneries of Kashmir is very charming. तो इसमें देखिए जो एरर है आपका तो वो है सीनरीज में। यहाँ देखिए आपका सीनरीज दिया हुआ है, जबकि एक सिंपली सीनरी हम लोग इसको यूज करते हैं। तो इसके रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पे देखिए रूल्स देख लेते हैं। तो देखिए जो आपका सीनरी जो रहता है ना, तो ये सिंपली आपका सिंगुलर वर्ड में आपका यूज होता है। इस तरीके से आपको जो है बहुत सारे वर्ड आपको मिल जाएंगे देखने को, जैसे कि आपका वो हमेशा नाउन जो सिंगुलर फॉर्म में यूज होता है उनको प्लूरल नहीं बनाया जा सकता एस या ई एस ऐड करके। जैसे यहाँ पे आपका एक्सपेंडिचर है, फर्नीचर है, इसके अलावा इंफॉर्मेशन है, मशीनरी है, इशू है, ऑफ स्प्रिंग है, अल्फ़ाबेट है, पोएट्री है और सीनरी है। तो देखिए ये सारे जो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही यूज होते हैं। इनमें जो है आप लोग अगर एस लगा के अगर प्लूरल फॉर्म बनाना चाहोगे तो आपका गलत हो जाएगा। तो आपको जो है इस पे ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे भी देखिए सीनरी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ था, जबकि उसमें सीनरीज यो प्लूरल फॉर्म में बनाने का कोशिश किया गया था, जबकि वो होता नहीं है। सिंपली आपको इसमें ये जो है सिंगुलर फॉर्म में ही हमेशा यूज होते हैं। तो सीनरी सिंपली आपका होगा। और इसके साथ में ये सारे भी आप लोग याद कर लेना, जैसे एक्सपेंडिचर है, फर्नीचर है, इंफॉर्मेशन है, तो इन सब में आपको एस नहीं लगाना है। जैसे फर्नीचर का फर्नीचर्स लगा देते हैं, इंफॉर्मेशन का इंफॉर्मेशंस कर देते हैं, तो वो आपका गलत हो जाएगा। आपको इस पर ध्यान देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे सीनरीज यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके दिया हुआ है, तो ये आपका गलत है, इसमें सिंपली आपका सीनरी होगा। तो ये जो है ऑप्शन ए में आपका एरर है यहाँ पे, तो ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, कुछ इस तरीके से ही पूछा जाएगा आपसे। दिया हुआ है कि the company has ordered some new equipments. अब इसमें भी देखिए यहाँ पे इक्विपमेंट्स आपका दिया हुआ है, तो इसमें देखिए एरर जो है आपका इक्विपमेंट में, ये भी जो है सिंगुलर फॉर्म में ही यूज़ करते हैं हम लोग, यहाँ पे एस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो ये आपका एरर जो है, तो ये ऑप्शन जिसमें भी दिया होगा इक्विपमेंट्स वाला, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर है।
ये आप लोग जो है सिंपली इसमें इक्विपमेंट का ही यूज़ करना। अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पर the police have received two important informations that can help them solve the triple murder case. अब इस केस में भी देखिए यहाँ पे भी आपका दिया इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, तो इसमें देखिए इन्होंने एस लगाया हुआ है, जबकि हमने आपको बताया हुआ कुछ ऐसे नाउन होते हैं कि जो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही यूज होते हैं। तो इस केस में भी आपका देखिए क्या इन्फॉर्मेशन इन्होंने मेंशन करके दिया हुआ है, जो कि आपका गलत है, ये सिंपली बिना एस का ही आपका होगा। तो जिसमें भी इन्फॉर्मेशन आपका होगा तो वही वाला ऑप्शन आपका होगा राइट आंसर। तो यहाँ पे देखिए इन्फॉर्मेशन ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है, तो क्या होगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको देखिए इस तरीके से रूल पता होना चाहिए तो भी आप लोग कर सकते हो। तो इसके लिए जो है आपको पहले एक बार डिटेल में स्टडी ग्रामर का तो आपको करना ही होगा। तो आप लोग जो है इस pdf से पढ़ सकते हो, हमने इसमें सारा कंप्लीट रूल्स दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि out of the four sentences given below find the sentences which is grammatically correct. तो इनमें से आपको सेंटेंस को फाइंड आउट करना है कि जो कि यहाँ पे जो है ग्रामेटिकली करेक्ट है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि you, I and he are going to pluck the mango from his garden. अब यहाँ देखिए ये सारा सेंटेंस जो आपका इसी के बारे में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, लेकिन इसमें जो है आपका ऑर्डरिंग किया गया है, यानी कि फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के बीच में। और इसमें देखिए यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे जैसे you, I and he, second में आपका ही, यू एंड आई, और थर्ड में आपको दिया हुआ आई, यू एंड ही दिया हुआ है, और फोर्थ में आपको दिया यू, ही एंड आई। तो कौन सा केस सही होगा? तो देखिए जब आपका ये आता है, जैसे कि आप प्रोनाउन में आपने अगर स्टडी किया होगा तो उस केस में जब आपका first person, second person, third person के बारे में आपको जो है देखना रहता है। तो यहाँ पे हम लोग जो है देखते हैं इसके रूल्स के रिगार्डिंग। तो देखिए यहाँ पे आपको पर्सनल प्रोनाउन के बारे में दिया गया हुआ है, जैसे कि आपका केस जो रहता है पर्सनल प्रोनाउन का, तो इसमें फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन आपका रहता है। तो सिंगुलरिटी केस में जो आपका रहता है सब्जेक्ट आई हम लोग यूज़ करते हैं, और इसके बाद जो सेकंड पर्सन है आपका, तो ये सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म में दोनों केस में यू का यूज़ किया जाता है। और जो थर्ड पर्सन है आपका, तो इस केस में अगर सिंगुलर है तो उसमें जो है सी, ही और इट का यूज़ किया जाता है, और प्लूरल के लिए दे का यूज़ किया जाता है। तो ये सारा जो चीज़ है आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। और इसके बाद देखिए अगर हमें ऑब्जेक्ट में बनाना होता है फर्स्ट पर्सन का, तो आई का हो जाता है मी, और इसके बाद जो है आपका प्लूरल फॉर्म में देखिए आपका फर्स्ट पर्सन जैसे आई है आपका, तो ये इसका वी होता है प्लूरल फॉर्म में। और इसके बाद देखिए आपका जैसे ऑब्जेक्ट फॉर्म में आपका बनेगा वी का अस में, और इसके बाद सेकेंड पर्सन जो है आपका इसमें सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म दोनों एक ही रहते हैं, you object case में और सब्जेक्ट केस में, और ऑब्जेक्ट केस में भी यू ही रहता है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे बात करते हैं हम लोग थर्ड पर्सन की, तो इसमें देखिए जो सिंगुलर है आपका सी का आपका बनता है ऑब्जेक्ट केस में हर, और ही का ही में आपका बन जाता है, और इट का इट ही रहता है। और वहीं प्लूरल फॉर्म में जैसे आपका दे होता है थर्ड पर्सन के लिए, तो ये आपको ऑब्जेक्ट केस में बन जाएगा देम। तो ये तो देखिए एक बेसिक सा फैक्ट्स आपको यहाँ पे, लेकिन देखिए जो आपका क्वेश्चन में जब यूज़ किया जाता है ना वहाँ पर कि जैसे कोई कार्य किया जाता है, तो उस केस में जो है आपको ध्यान रखना है कि जो आपका एक रहेगा एक क्रम में, तो वो आपका क्रम क्या होना चाहिए, तो वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं जो क्वेश्चन आपका दिया था।
तो देखिए इस केस में जैसे आपका दिया था चार सेंटेंस में, तो इसमें देखिए बात कहा जा रहा था मैंगो को प्लक करने के लिए। तो इस तरह का जब भी आपका सेंटेंस रहता है तो आपको ऑर्डर फॉलो करना है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और इसके बाद फिर आपको थर्ड पर्सन का एक क्रम में आपको ले जाना होगा। तो इस केस में देखिए यहाँ पे है आपका थर्ड वाले में दिया हुआ है कि I, you and he are going to pluck the mango from his garden. तो इस केस में कोई ऐसा निगेटिव वर्क किया जा रहा है, प्लकिंग करने की बात कही जा रही है, तो इसे जो है आपको यूज़ करना होगा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड का। इस ये क्रम आपको याद रखना है। तो आई, you and ही जो है आपका ये करेक्ट फॉर्म इसका होगा। फिर नेक्स्ट देखिए दिया आपका यहाँ पर कि I really like watching old shows और dash are some some of the best things on the TV. अब यहाँ पे देखिए आपका दिया हुआ है those, that, this या दीज के बारे में बात कही जा रही है। तो आपको देखिए यहाँ पे सेंटेंस का संदर्भ समझना है। यहाँ पे बात कही जा रही है कि I really like watching old show, old show के बारे में यहाँ पे बात कही जा रही है। तो इस केस में देखिए जो आपका रहेगा तो आपको जो है वही पास्ट फॉर्म में ही करना होगा, पास्ट फॉर्म वाला ही इसमें से भी चूज करने होंगे। अब यहाँ देखिए बात कहा जा रहा था ना कि, कि ओल्ड शो के बारे में है, तो इसमें जो है आपको दिखाना होगा उसी के चीज़ से रिलेट करके। जैसे यहाँ पे दोज है आपका, दोज मतलब होता है कि जो पहले हो थे वे, और यहाँ पे भी आपको प्लूरल फॉर्म में ही यूज़ करना है। जैसे ओल्ड शोज के बारे में बात कही गई है तो इस केस में भी जो है आपको वही प्लूरल फॉर्म से ही आपको जैसे मैच करनी होंगे। तो यहाँ देखिए हम लोग जो है दोज का यूज़ करेंगे कि those are some of the best things on the TV. तो ये जो है आपका ऑप्शन ए आपका राइट होगा। अब यहाँ पे देखिए अगर आप लोग दैट का यूज़ करते कि that are some the best things on TV, तो ये जो है आपका पास्ट के लिए यूज़ तो होता है, लेकिन यहाँ पे ये सिंगुलरिटी बना देगा। लेकिन आपको जो है प्लूरल फॉर्म में जैसे दिया था ओल्ड शो, तो आपको उसी केस में ही बनाना होगा इसका भी। तो इसके लिए जो है दैट आप यूज़ नहीं करोगे। दिस का होता है आपका यहाँ पर कि जो अभी है और वो जो है आपका सिंगुलर है उसके लिए, और दीज मतलब होता है प्लूरल फॉर्म यूज करते हैं। तो ये तो है आपका जैसे प्रेजेंट फॉर्म का हो गया, पास्ट फॉर्म का आपका दोज और दैट आपका हो गया। तो यहाँ पे दोज है आपका प्लूरल के लिए और दैट आपका है तो वो सिंगुलर के लिए यूज हम लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो है दोज सही होगा। तो इस तरीके से देखिए आपको रूल्स पता होना चाहिए। तो देखिए ये सारे जो है आपके this, that, this या दोज, तो ये सारे जो है आपके डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होते हैं। मतलब कि ये ऐसे प्रोनाउन होते हैं जो, जो कोई भी पर्सन हो या फिर कोई ऑब्जेक्ट हो, उनको पॉइंट आउट करने के लिए किया जाता है, डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे इसके भी रूल्स होते हैं आपके, जैसे कोई अगर कोई मान लीजिए कि दिस जो रहता है आपका, तो ये जो है हम लोग कोई अगर नज़दीक के जो व्यक्ति होते हैं या फिर कोई ऑब्जेक्ट होते हैं तो उन सब के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। और जबकि आपका जो दीज है आपका, तो यहाँ पे जैसे दीज जो है आपका, तो ये समीप से अधिक व्यक्तियों के लिए यूज़ किया जाता है। और बाकी देखिए जो और भी और रहेंगे आपके वस्तु रहेंगे, मतलब कि ऑब्जेक्ट या फिर रहेंगे आपके जो अधिक रहेंगे उसके लिए यूज़ करेंगे हम लोग, एक से अधिक के लिए यूज़ किया जाता है। तो वही सेम चीज़ यहाँ पे सिनेरियो आपका दिया हुआ है।
और वहीं पे देखिए जो रूल आपका टू इसमें था कि जैसे दैट है आपका और एक बात दीज है, तो दैट का प्रयोग जो हम लोग दूर के लिए करते हैं हम लोग, और दो जो है आपका तो ये जैसे इसका प्रयोग करते हैं हम लोग दूर की एक से अधिक वस्तु के लिए, तो दैट आपका होगा एक सिंगल के लिए, मतलब एक व्यक्ति या वस्तु के लिए जो आपका जैसे कोई दूर में होंगे या फिर कोई और बाद में बात कही जा रही होगी उसके लिए। और दो जो है आपका तो इसका हम लोग जैसे यूज़ करते हैं हम लोग एक से अधिक के लिए तो करते हैं हम लोग, लेकिन ये जो है आपका प्रयोग करते हैं दूर की कोई वस्तु या फिर कोई पहले की बात कही जा रही होगी। तो ये सर देखिए रूल्स है जो आपको याद रखने होंगे। यहाँ पे भी देखिए दिया था आपका कि that is a book single है आपका, और यहाँ पे दिए दो हज़ार बुक्स। तो इस केस में देखिए आप यहाँ पे जैसे बात कही जा रही है कि बुक्स है आपका, जो कि ये बोला जा रहा है आपका कि ये जैसे प्लूरल नाउन है और इसके लिए हमने यूज़ किया दोस्त का, तो आपको इस पर ध्यान रखना होगा। देखिए और भी क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। क्वेश्चन है आपका कि I search all over but couldn't find my notes dash, आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो यहाँ देखिए बात कहा जा रहा है कि आई सर्च ऑल ओवर, उसने सर्च किया ऑल ओवर लेकिन उसने जो है फाइंड नहीं कर पाया अपना नोट्स का। तो यहाँ पे समथिंग होगा, एवरीवन होगा, एनीवेयर होगा या फिर नाउ वेयर होगा। तो इस केस में देखिए अगर आप लोग एक एक को फिल करते जाओ, यहाँ पे बात आपका कहा जा रहा है जो कि बात जो है आपका ऑलरेडी ओवर हो चुका है, सर्च यहाँ पे बात किया जा रहा है, तो ये आपका क्या पास्ट फॉर्म में दिया हुआ है, तो आपको जो है उसी केस तरीके से ही यूज़ करने होंगे। तो यहाँ पे देखिए समथिंग दिया हुआ है कि I search all over but I could not find my notes something, तो ये तो कहीं फिट आपका बैठ ही नहीं रहा है। अगला आपका दिया है एवरी वन कि I search all over but I could not find my notes every one, तो इसके भी देखिए आपका गलत तरीके से मतलब है आपका, इससे कोई मीनिंग सेंस निकल ही नहीं रहा है आपका यूज़ करने से भी। इसके बाद आपका दिया हुआ है anywhere, I could not find my notes anywhere, तो ये देखिए आपका जो सही इसमें आपका आ रहा है, मतलब कहीं भी उसे नहीं मिला। तो यहाँ पे जो है आपको उसी तरीके से भी मैच करके आपको देखने होंगे, जो सही आपका आ जाए वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इन सब का देखिए आपको रूल पता होना चाहिए, समथिंग का, एवरीवन का, एनीवेयर का, now where का कहाँ पे यूज़ हम लोग करते हैं। तो इन सब का देखिए रूल्स हमने बताया हुआ है जो कि pdf में आपका दिया हुआ है, और lectures में इसको हमने डिटेल से हमने कवर किया हुआ है इसको, तो आप लोग वहाँ से जाके इसको देख सकते हो। यहाँ पे देखिए टाइम ज़्यादा लग जाएगा पूरा समझाने में, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपका कराते चलेंगे। अगला देखिए दिया हुआ है कि dash flavour do you prefer. अब इसमें देखिए बात कहा जा रहा है कि कौन सा फ्लेवर जो है तुम प्रेफर करते हो। तो यहाँ पे अगर आप लोग एक एक करके यूज़ करते चलोगे और सबका आपको देखिए रूल पता होना चाहिए कि होम का कहाँ पे यूज़ करते हैं, विच का कहाँ पे यूज़ करते हैं, हु का कहाँ पे यूज़ करते हैं और वाट का कहाँ पे यूज़ हम लोग करते हैं। तो इस केस में देखिए हम लोग यूज़ करेंगे विच का, कि which flavour do you prefer, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है कि I heard someone at the door but wasn't sure dash it was. अब यहाँ पे देखिए कोई पर्सन के बारे में बात कही जा रही है कि उसने जो है किसी के बारे में उसने सुना डोर पे, लेकिन वो जो है श्योर नहीं है कि वो कौन था। तो यहाँ पे आपको भरना है कौन सा होगा। अब यहाँ देखिए आप लोग एक एक करके फिल करते जाओगे तो उससे भी आपका आंसर आ जाएगा।
अगर आप लोग ये फील करते हो व्हाट का कि I heard someone at the door but wasn't sure कि what it was, तो देखिए व्हाट का जो यूज़ हम लोग करते थे कोई लिविंग थिंग्स रहेगा उसके लिए तो यूज़ करेंगे नहीं। यहाँ पे कोई पर्सन के बारे में बात की जा रही है कि कोई तो था, उसने सम-, किसी के बारे में सुना था, तो ये तो हम लोग यूज़ करेंगे नहीं। अब विच भी देखिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन मार्क, अ, क्वेश्चन, अ, पूछने के लिए किया जाता है आपका, तो ये भी हम लोग यूज़ नहीं करेंगे। अब हुम आपका दिया होता है, ये देखिए हुम जो है ये हम लोग यूज़ करते हैं पर्सन्स के लिए, लेकिन ये आपका पास्ट फॉर्म के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे भी आपका हर्ड दिया हुआ जो कि पास्ट फॉर्म में है, तो इस तरीके से यहाँ पे आपका जो है ऑप्शन सी आपका होगा कि हुम इट वाज, कि I heard someone at the door but wasn't sure whom it was, तो ये आपका सही होगा। और दैट का यूज जो है आप लोग देखिए यहाँ पे अगर आप लोग करते हो तो इससे जो है आपका अगर देखोगे यहाँ पे कि I heard someone at the door but wasn't sure that it was, तो ये जो है आपका यहाँ पे फिट आएगा ही नहीं। हालाँकि आपको जो इन सारे जो दिए हुए हैं वर्ड आपको इन सब का जैसे यूज़ कहाँ पे करते हैं हम लोग ये आपको पता होना चाहिए। अगला देखिए दिया हुआ है कि I slipped on the side walk, I slip on the sidewalk and hurt. अब यहाँ पे देखिए स्लिप कौन कर रहा है, तो कोई पर्सन है वो खुद ही कर रहा है, साइड वॉक में उसने स्लिप किया और हर्ट वो खुद ही हुआ होगा यहाँ पे। तो आपको जो है यहाँ पे इसी से रिलेटेड ही वर्ड आपको यूज करने होंगे। जैसे इसमें दिया हुआ है कि himself, themself, myself या फिर your self, तो यहाँ पे आई आपका दिया हुआ है। तो आई का देखिए इसका जब आप लोग जैसे पॉजिटिव में बनता है आपका, मतलब इसका देखिए और भी बनता है। जैसे यहाँ पे आपको जो है नाउन के बारे में थोड़ा जानना होगा कि जैसे आई का जो है वो कौन-कौन से फॉर्म इसके होते हैं, यू का कौन-कौन सा फॉर्म आपका होता है, तो ये थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे कवर कर लेते हैं, आपको आइडिया हो जाएगा। तो देखिए जो आपका ये सारा था myself, ourself, yourself, himself, तो ये सारे जो है ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होते हैं ये। तो यहाँ देखिए जैसे आपका आई है, तो आई का इसका अगर आप लोग रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन अगर बनता है आप लोग बनाते हो तो ये आपका बनता है my self. और इसके बाद देखिए यहाँ पे जैसे कि आपका दिया रहता है वी, नॉमिनेटिव केस में आपका ये सारे दिए हुए हैं, इसका पॉजिटिव केस बनता है आपका आवर, और पॉजिटिव प्रोनाउन आपका बनेगा आवर्स, और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आपका बनता है आवर्स, our self हो जाएगा, इसमें सेल्फ आपको लगाना है इस केस में। और इसके बाद देखिए जो आपका यू है, तो यू का देखिए इसका आपका बनता है reflexive pronoun that is yourself. और इसके बाद ही है आपका, तो ही का देखिए बनता है हिमसेल्फ, सी है तो सी का बनता है हर सेल्फ, और इसके बाद फिर देखिए आपका जैसे ईट है तो ईट का बनता है इट सेल्फ। तो ये जो है आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यहाँ पे याद रखने होंगे, और आपको पर्सन्स आइडेंटिफाई करना है कि किसके बारे में कही जा रही है, तो आप लोग फिर इजीली बना लोगे क्वेश्चन को। यहाँ पे जैसे आपका दिया था आई, तो आई का मतलब जो पर्सन है वो खुद ही जो है वो स्लिप किया और वो जो है उसने हर्ट कर लिया। तो अब यहाँ पे क्या आपका होगा, आई का जैसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है आपका यहाँ पर my self, तो क्या होगा ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे I slip on the sidewalk and hurt myself, यहाँ पे जैसे अगर बात कर रहा था आपका ही अगर दिया रहता तो उस केस में जो है आपको उसी के अकॉर्डिंग करने होते, ये हिमसेल्फ आपका हो जाता। तो आपको जो है ये थोड़ा ध्यान रखना होगा कि जैसे कहाँ पे कौन किसका क्या बनता है और उसी के अकॉर्डिंग आपको यूज़ करने होंगे। तो आपको देखिए किसी भी तरीके से रूल तो आपको याद रखने ही होंगे ग्रामर का, तो क्वेश्चन आपका इजीली बन जाएगा। तो उसके लिए जो है आप लोग कोर्स में एनरोल हो सकते हो, वहाँ पे हम लोग आपको देखिए अच्छे से डिस्क्राइब करके आपको हम समझाएंगे सारा चीज़।
थैंक यू दोस्तों। देखिए इसी तरीके से जो है आपको हम यहाँ पे पार्ट बाय पार्ट जो है क्वेश्चन आपको समझाते चलेंगे। जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए वो तो है ही आपका, इसके साथ में जो है जो और भी एडिशनल क्वेश्चन होंगे उसी टॉपिक से रिलेटेड, तो वो सारा कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते चलेंगे। यहाँ पे भी आपका अभी इंग्लिश का करा रहे, हिंदी का भी करा देंगे आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और साथ में GENERAL STUDY का भी जो क्वेश्चन पूछे गए वो सारा आपका टॉपिक करा देंगे। और डिटेल में जो है आप लोग कोर्स को स्टडी करने के लिए जो है आप लोग इनरोल हो सकते हो, उसमें जो है हमने काफ़ी अच्छे से समझाया हुआ और वहाँ पे आपका पूरा कंप्लीट आपका कराया जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।